Hello friends, welcome back to the new video. So friends, जैसे कि आप सभी को पता है कि satnam khattra जो कि पंजाब के एक बॉडी बिल्डर थे, उनका death हो चुका है। जहाँ तक मुझे एविडेंस मिला कि उनका death हार्ट अटैक की वजह से हुआ है। एंड मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनका आत्मा को शांति मिले। लेकिन फ्रेंड्स, इस वीडियो के थ्रू मैं यूथ को एक स्पेशल मैसेज देना चाहता हूँ कि अपना बॉडी को डिस्ट्रॉय ना करें। तरुण गिल जी बोल रहे हैं कि कोई बॉडी बिल्डर का death होता है, हार्ट अटैक से होता है, तो हार्ट अटैक किसी को भी हो सकता है, किसी का death निश्चित नहीं कि आज होगा कल होगा। लेकिन मैं उनको एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, यदि आप बुड़बक नहीं हैं तो इतना जल्दी किसी का हार्ट अटैक नहीं होता है। इतना कम एज में हार्ट अटैक होने का भी एज रहता है, इतना कम एज में किसी का हार्ट अटैक नहीं होता है। जो लोग steroids यूज करते हैं उनका आर्टरीज में प्लेग्यूज जमा हो जाता है, जिससे कि ब्लड प्रॉपर फ्लो नहीं पाता है, उससे हार्ट अटैक हो जाता है। steroids यूज करने की वजह से लीवर, किडनी, आपका हार्ट, आपका अंदर का जो मशीनरी ख़राब तो होता है, साथ में आप अपने जो फैमिली है उनको डिस्ट्रॉय कर दे रहे हैं। उन, उनको आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीद है, वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आपके रिलेटिव से जो आपसे प्यार करते हैं, आपके दोस्त से जो आपसे प्यार करते हैं। सो अपने ज़िंदगी से ऐसे खिलवाड़ करना सही चीज़ नहीं है। आजकल का जो यूथ है वो लोग naturally कुछ दिन ट्रेन करते हैं, पाँच महीना, छः महीना, एक साल, फिर देखते हैं कि उनको उतना ज़्यादा रिजल्ट्स नहीं मिलता है, तो क्या करते हैं वो लोग, steroids यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं। उनका ट्रेनर्स उनको बोलते हैं कि steroids ले लो, या उनका दोस्त बोलते क्या तुम डायनाबोल ले लो, तुम ये ले लो, इससे तुम्हारा बॉडी जल्दी बन जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स, वो बॉडी बॉडी नहीं है। एक ऐसा बॉडी जिसमें आपका अंदर का मशीनरी ख़राब है, बाहर से आपका मसल्स इतना बड़ा बड़ा दिख रहा है, चेस्ट निकल गया आपका, एप्स निकल गया, ये कैसा बॉडी है? आप ही बताइए, बॉडी है जहाँ पे आपका अंदर का मशीनरी पूरा ख़राब हो गया है, आप सही से ट्रेनिंग नहीं कर रहे हैं, प्रॉपर डाइट नहीं ले रहे हैं, फिर कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप एक अच्छा नेचुरल बॉडी बनाएंगे? अरे बॉडी बनाने में टाइम लगता है। जैसे बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स इसी तरह हार्ट अटैक हुआ है, जैसे सतनाम जी का हुआ, उसी तरह बहुत रिच पियाना, उनका भी सेम हार्ट अटैक हुआ था। तो ऐसे बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स का हार्ट अटैक हुआ है। एक चीज़ आप सोचिए, जो लोग एथलीट हैं, जो जिम्स कर रहे हैं या एथलीट है जो रनिंग करते हैं, आप कैसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनका हार्ट अटैक होगा? उनका तो हार्ट अटैक उल्टा नहीं होना चाहिए। पच्चीस तीस साल में किसका हार्ट अटैक होता है? जिसका पहले से हार्ट की बीमारी है। लेकिन जो एक एथलीट है जो अपना बॉडी को डे बाय डे बेटर कर रहा है, उसका कैसे हार्ट अटैक हो सकता है? तभी हो सकता है जब वो बाहर से steroids ले रहा है या कुछ और ड्रग्स यूज कर रहा है जिससे कि उसका हार्ट अटैक होता है, एक्सेस मेडिसिन यूज करता है, उससे हार्ट अटैक होता है। आजकल की वो बॉडी नहीं बन रहा है, चलो डायनाबोल यूज़ करते हैं, मुझे इतना नहीं पता क्या क्या steroids यूज़ करता है, कोई बल्किंग साइकिल यूज़ करता है, कोई कटिंग साइकिल यूज़ करता है, हाँ, जिससे कि उसका बॉडी कुछ दिनों में अच्छा बन जाता है।
आप हो सकता है कहेंगे कि नहीं, बॉडी बिल्डिंग में जो लोग बॉडी बिल्डर बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। अरे सब मेहनत करता है, जिम में मेहनत कौन, कौन नहीं करता, सब करता है। लेकिन मैं उसी को असली बॉडी मानूंगा जो proper diet, proper rest, proper exercise से एक अच्छा बॉडी बना रहा है। सो, मैं यूथ से यही बोलूँगा, प्लीज़ स्टेरॉइड यूज़ मत करो। यदि आप लड़की पटाने के लिए बॉडी बना रहे हैं, देन लड़की ऐसा बॉडी देख के भी नहीं पटती यार। लड़की को ऐसा बॉडी पसंद नहीं है, इतना बड़ा बड़ा मसल्स, बहुत ज़्यादा एक्सेसिव रिप्ड, उतना भी आप अच्छा ट्रेनिंग कीजिए, अपना डाइट के साथ खेलिए। यदि आपको रिप्ड बॉडी चाहिए तो थोड़ा कार्ब्स थोड़ा कम कीजिए, प्रोटीन को हाई रखें। यदि आप बॉडी को थोड़ा बल्क करना चाहते हैं, अच्छा मसल मास लाना चाहते हैं, तो आप थोड़ा कार्ब्स को हल्का बढ़ाइए, फैट बढ़ाइए, मल्टीविटामिन्स ले। इससे क्या होगा, वो body day by day better होगा। हार्ट अटैक कहाँ से होगा? आपको हार्ट अटैक कभी नहीं होगा। आप डे बाय डे और ज़्यादा फिट होते जाएंगे। एंड आप यदि स्टेरॉइड लेंगे और भी जो ड्रग्स, मुझे इतना नहीं पता क्या क्या लोग ड्रग्स यूज करते हैं ऐसे बॉडी बनाने के लिए, बिकॉज मैं नेचुरल एथलीट हूँ और मैं नेचुरली रहना बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। सो यूथ्स, आप सभी से विनती है, एंड मैं जो बॉडी बिल्डिंग जो एसोसिएशन है, जा, जानता हूँ कि मेरा बात उनके पास नहीं पहुँचेगा, लेकिन मैं ये कहूँगा कि हो सके तो नेचुरल बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन किया जाए। कुछ ऐसे भी एसोसिएशन है जहाँ पे नेचुरल बॉडी बिल्डिंग होता है, तो उस तरह का बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन होना चाहिए, नॉट आपका जो स्टेरॉइड यूज करके जो स्टेज पे कम्पीट कर रहे हैं। इसमें क्या होता है, एक अलग जो जैसे जो आम बच्चे होते हैं वो उस लेवल का बॉडी देख रहे हैं, ठीक है, तो उनका माइंड में उस तरह का बॉडी फिट हो जाता है कि मुझे भी ऐसा बना बॉडी बनाना है। लेकिन एक नेचुरल बॉडी बिल्डर कभी भी एक स्टेरॉइड बॉडी बिल्डर जैसे नहीं लग सकता है, बिकॉज हमारा बॉडी में एक लिमिटेड टेस्टोस्टेरोन बनता है एंड वो बाहर से बहुत ज़्यादा एक्सेसिव टेस्टोस्टेरोन ले रहे हैं, जिससे कि ये मीन्स तय है कि वो ज़्यादा मसल मास पुट ऑन करेंगे जो नेचुरल एथलीट है। लेकिन उनका मसल मास तब तक ही रहेगा जब तक वो बाहर से इंजेक्ट कर रहे हैं। जैसे वो साइकिल बंद करेंगे या जैसे ही वो सब लेना बंद करेंगे, उनका मास, मसल मास पूरा ड्रॉप हो जाएगा एंड वो पहले से बदतर लगेंगे एंड वो बॉडी नहीं है, वो अनफिट है। और ऐसे मसल्स का कुछ फ़ायदा नहीं है, उनको थोड़ा दौड़ा भी दिया जाए ना, थक जाएंगे। बॉडी में जान नहीं होता है, खोखला होता है अंदर से, अंदर से खोखला है, बॉडी बाहर से अच्छा दिखता है। और ऐसे दिखावटी बदन बना कुछ फ़ायदा नहीं है। आप अच्छा लग सकते हैं नेचुरल ट्रेन करके, एक अच्छा फिट बॉडी, अच्छा मसल्स पुट ऑन कर सकते हैं। टाइम देना पड़ेगा आपको, प्रॉपर डाइट लीजिए। 45 मिनट 40 मिनट जो बोलते हैं ना, 40-45 मिनट ट्रेनिंग कीजिए, आप थोड़ा डेढ़ घंटा तक प्रैक्टिस करके और अच्छा बॉडी बना सकते हैं। जो जो आपका साइंस बेस्ड जो एक्सपेरिमेंट किया गया, रिसर्च किया गया, उसमें पाया गया कि जो लोग डेढ़ घंटा तक प्रैक्टिस करते हैं, डेढ़ से दो घंटा, उनका मसल मास ज़्यादा पुट ऑन किया गया। लेकिन हमारे जो इंडियन यूट्यूब जो इंडस्ट्री है, यहाँ पे क्या बोला जाता है कि आप 40 से 45 मिनट ट्रेनिंग कीजिए, लेकिन ये उनके लिए सही है जो बिगिनर्स है, बिकॉज बिगिनर्स ज़्यादा रिकवर नहीं कर पाते हैं।
लेकिन जो थोड़ा इंटरमीडिएट है, थोड़ा एडवांस है, जो तीन चार साल ट्रेनिंग कर चुके हैं, उनको डेढ़ घंटा ट्रेनिंग करना ज़रूरी है। चालीस पैंतालीस मिनट ट्रेनिंग करके कुछ नहीं होगा। एक होता ना, आप यदि गेम खेल रहे हैं, कुछ गेम खेल रहे हैं तो क्या होता है, एक लेवल होता है, जितना लेवल आपका बढ़ेगा उतना हार्ड होता है। तो आपका, आप जितना टाइम मीन्स आपका सोचिए दो साल हो गया प्रैक्टिस किए, तीन साल, तो जितना आपका साल बीतते रहेगा आपका मसल्स पुट ऑन करना उतना ज़्यादा टफ हो जाएगा। तो आपको उतना ज़्यादा मेहनत करना होगा, डे बाय डे आपको अपना मेहनत बढ़ाना होगा, डाइट बढ़ाना होगा, डाइट ठीक करना पड़ेगा, आपको अपना ट्रेनिंग को चेंज करना पड़ेगा। बहुत सारा फंडा है, ऐसे नहीं कि स्टेरॉइड इंजेक्ट कर रहे हो, स्टेरॉइड ले रहे हो, आपका बॉडी बन गया, नहीं, वो बॉडी नहीं है, आप अपने आप को धोखा में डाल रहे हो, आपका लाइफ डेंजर में आ रहा है, आपका मशीन ख़राब हो रहा है। आपको यदि मुझे गाली देना हो तो गाली दे सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, कमेंट पे आप गाली दीजिए, लेकिन मैं आपका आप अपना मन का बात बोल रहा हूँ यार कि स्टेरॉइड मत लो, इससे आपका लाइफ ख़राब हो जाएगा। उन बॉडी बिल्डर्स को देख के जो ओलंपिया स्टेज में खेल रहे हैं, आप बाद उनका बॉडी देखिएगा, जब ओलंपिया जैसे ख़त्म हो जाता है, बाद उनका बॉडी देखिएगा, उनका बॉडी ख़त्म रहता है। जैसे ही रिटायर कर जाता है उनका बॉडी ख़त्म, कुछ नहीं रहता। लेकिन जो नेचुरल एथलीट है, प्रेमचंद डेगरा जो नेचुरल है, उनका बॉडी देखिए अभी तक लगता है कि अच्छा खासा बॉडी बिल्डिंग कर चुके हैं, उनका काप्स देखिएगा अभी भी यूट्यूब में है उनका वीडियो। तो नेचुरल ट्रेन कीजिए, नेचुरल अपना बॉडी को पुश कीजिए, अपना बॉडी को फिट बनाइए, आप ज़्यादा दिन तक ज़िंदा रहेंगे। एक नॉर्मल इंसान यदि सत्तर साल ज़िंदा रह रहा था, हो सकता है आप उससे ज़्यादा ज़िंदा रहेंगे, जल्दी मरेंगे नहीं। क्या हो रहा है तीस साल पैंतीस साल में मैं डेली सुना कि वो बॉडी बिल्डर का डेथ हो गया, उससे क्या हो रहा है, बॉडी बिल्डिंग जो गेम है इसका बदनाम हो रहा है। बॉडी बिल्डिंग मीन्स बॉडी को बनाना, बॉडी को ख़राब नहीं करना है, आपको अपना बॉडी को मजबूत बनाना है। आप स्टेरॉइड लेकर अपना बॉडी ख़राब कर रहे हैं, जिससे कि एक सोसाइटी में ख़राब इसका इमेज पड़ गया कि ओ बॉडी बिल्डर, उसका बॉडी फोफसा है, हवा भरा हुआ है, कुछ नहीं है। बिकॉज पता है ऐसे यदि डेथ होता रहेगा तो क्या बॉडी बिल्डिंग क्या इमेज बनेगा बताइए आप। इसीलिए तो बॉडी बिल्डर्स को एक अलग दर्जा नहीं मिलता है, और जो नेचुरल है, जो अच्छा बॉडी बनाए उनको सम्मान नहीं मिलता है। अरे तो ये भी लगता है स्टेरॉइड लिया हुआ होगा। सो हाथ जोड़ के विनती है कि स्टेरॉइड मत यूज़ करो प्लीज़। एंड आज की वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until peace, bye, take care.